देखिए आपका पहला कोचन दे रहा है कि भारत की अर्थ ब्यवस्ता कैसी है तो भारत का अर्थ ब्यवस्ता आपका मिस्रित अर्थ ब्यवस्ता है अगला कोचन है कि आर्थिक दृष्टी से भारत कैसा देश है तो भारत आपका एक विकास असील देश है इसके आगे आपका कि दुतियक छेतर में क्या आता है तो दुतियक छेतर में आपका उद्योग आता है और अगर आपसे बात करेगा कि तिर्तियक छेतर में क्या आता है तो तिर्तियक छेतर में आपका सेवा छेतर आता है तो तीनों को आप अच्छे से याद रखेगा इसके आगे आपका अगला question दे रहा है अगला question है कि ब्यापार, परिवहन, संचार एवं सेवा भारतिय अर्थ विवास्ता के किस छेतर में आता है तो देखिए आपका जो सेवा छेतर है यह आपका तिरतिय छेतर में आता है और जो तिरतिय छेतर है इसका सबसे ज्यादा आपके भारत के GDP में योगदा इसके आगे आपका देखे अगला कोशन दे रहा है कि अर्थ साष्ट का जनक किसे कहा जाता है तो एडम इसमीत को कहा जाता है इसके आगे आपका अगला कोशन है कि लगतार बढ़ती कीमतों की प्रकिरिया कालाती है तो इसे हम मुद्रा इस्पीती कहते हैं देखे इसके आगे आपका आठ नमर कोशन दे रहा है कि बंद अर्थ व्योस्ता का क्या अर्थ होता है तो बंद अर्थ व्योस्ता का मतलब यह होता है कि किसी भी देश के साथ ना ही आम आयात कर सकते हैं और ना ही निर्यात कर सकते हैं तो यानि कि आयात और निर्यात आपका बंद रहता है तो इसे आप अच्छे से याद रखेगा इसके आगे आपका देखिए अगला कोशन देराए कि सर्योदय योजना के संस्थापक कौन थे तो जय प्रकाश नरायन से अगला कोशन है कि भारत में सर्व प्रथम राष्टी आय का अनुवान किष्णे लगाया था तो दादा भाई नौरे जी के द्वरा लगाये गया था इसके आगे आपका अगला कोशन है कि भारती अर्थ व्योस्ता के उदारी करण का अग्रदूत किसे कहा जाता है तो डाक्टर मनमोहन सिंग को कहा जाता है अगला कोशन है कि भारत में मुद्रा इस्पीती की गर्णा किस पर अधारित है तो थोक मूल सुचकांग पर अधारित है इसके आगे आपका देखिए अगला कोशन दे रहा है कि भारती अर्थ विवस्ता में कौन से छेतर की हिस्सेदारी सकल राष्टिय उत्पाद में सबसे ज़्यादा है तो हमने बात किया कि तीरत्य आपका जो छेत अंता कहां इस्तित है तो आपके हैदराबाद में इस्तित है कि आगे आपका देखिए अगला कोशन दे रहा है कि भारत की मौदरिक नीती को कौन से संस्था नियंतरित करती है लिजर्ब बैंक द्वारां किया जयता है कि भारत में प्रथम निस्चित पूझी-तृ बैंक किस बैंक की अस्थापना की गई थी तो इस्टेट बैंक आप इंडिया की अस्थापना की गई थी अगला कोशन है कि भारती बीदेश बेपार संस्ता कहां इस्तित है तो नई दिल्ली में इस्तित है इसके आगी आपका देखिए अगला कोशन दे रहा है कि अर्थ सास्त में ग्रेशम नियम का समन्ध किसदसे है तो मुद्रा के सनचालन से इसका समन्ध है अगला कोचन है कि उपभोगता की बज़त का सिधांत किस ने दिया था तो अल्फ्रेड मार्शल के दिवारा दिया गया था इसके आगे आपका देखिए अगला कोचन दे रहा है कि भारत में के पास होता है इसके आगे आपका देखे अगला कोषन दे रहाए कि भारतीय प्रिजर्ब जबा का मोख ञाले कहां इस्तित है तो मुंबई में इस्तित है अगला कोषन है कि राष्टिय विकास परिषत का गठन कद किया गया था तो Mars ले Quand आग्याव के और आयोका गठन कब किया गया था तो 1950 में किया गया था इसकी आग्याव का देखिया अगला कोशनुसेन दे रहा है कि भारत कराश्ठी आयका प्रमुक horrभ्त क्या है तो सेवा कर्ष इसका प्रमुक सुरूत है अगला कोशन है कि नर्शिम्ह समीती का समन्ध किसा से है तो बैंकिंग सुधार से है यह आपका जो कोशन है यह आपका most important है तो इसे आप अच्छे से याद रखेगा इसके आगे आपका देखे अगला कोशन दे रहा है कि करेंसी नोट प्रेस कहां इस्तित है तो आपके नासिक में इस्तित है अगला कोशन है कि भारत के प्रचन बिरुजगारी समानता कहां दिखाई परती है तो क्रिसी के छेतर में हम प्रचन बिरुजगारी देखने को हमको म मिलता है इसकी आग्याप का देखिया अगला कोशन दे रहा है कि भारत का पहला मुबाइल बैंक कहां अस्थापित किया गया था तो मध्य परदेश के खरगोन जीले में किया गया था इसकी आग्याप का देखिया अगला कोशन दे रहा है कि भारत में प्रथम पंच्य वर्सी नई 151 से प्राजम किया गया था इसके आगे आपका अगला कूचन है कि मुद्रा की मातरा में कमी क्या कहलाती है तो इसे हम मुद्रा का संग कूचन कहते हैं इसके आगे आपका देखे अगला कोशन दे रहा है कि जब सरकार की आए कम हो तथा ब्याई ज्यादा हो तो अर्थ ब्यवस्ता को क्या कहते हैं तो वह ऐसी अर्थ ब्यवस्ता को घाटे की अर्थ ब्यवस्ता कहा जाता है अगला कोशन है कि नबाड बैंग का पूरा नाम क्या है तो राष्ट्य क्रिसी एवं ग्रामिड विकास बैंग इसका पूरा नाम है इसके आगे आपका देखिए अगला कोशन दे रहा है कि जो अर्थ वेवस्ता आर्थिक दिरिष्टी से पूनता संपन होती है उसे क्या कहते हैं तो उसे हम बिकसित अर्थ वेवस्ता कहते हैं इसके आगे आपका देखिए अगला कोशन दे रहा है कि दुरगापूर भहिलाई रावर केला के इसपात करखाने किस पंचवर्षी योजना के दवरान अस्थापित किये गए थे तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा दुतिय पंचवर्षी योजना 1956 से लेकर 1961 के बीच मे किया गया था यह आपका कोशन बहुत ही महत्पूर है तो इसे आप अच्छे से याद रखेगा देखे इसके आगे आपका अगला कोशन दे रहा है कि अंतियोदे योजना कारिक्रम किस वर्ष प्रारम किया गया था तो वर्ष 1977 और 78 में किया गया था अगला कोशन है कि 12 अप्रेल 1988 में किया गया था अगला कोशन है कि प्रतम चरण में कितने बैंकों का राष्ट्री करण किया गया था तो सब से पहले आपका चओदवा बैंकों का राष्टी करण किया गया था इसके आगे आपका देखे अगला कोशन दे रहा है कि भारतिय जीवन विमा निगम LIC की अस्थापना कब की गई थी तो LIC की आपका अस्थापना सितंबर 1956 में किया गया था अगला कोशन है कि केंद्र राज समंदो से समंदित समीती का क्या नाम है तो इसे हम सरकारिया समीती के नाम से जानते हैं इसके आगी आपका देखिए अगला कोशन दे रहा है कि भारत का सबसे पुराना इस्टाक एजेंसी कौन सा है तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा मुंबई इस्टाक एजेंसी है इसके आगी आपका देखिए अगला कोचन दे रहा है कि आप्रेशन फलड किससे समंदित है तो आप्रेशन फलड आपका दुख्द उत्पादम से समंदित है अगला कोचन है कि भारत में बित आयोग के गठन का प्रावधान सविधान के किस अनुछेद में किया गया है तो अनुछेद 280 में किया गया है